हेलो दोस्तों, वेलकम टू द चैनल। दोस्तों, हम Mechanical properties of fluid पे डिस्कशन कर रहे हैं और एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आज हम डिस्कस करेंगे, that is called as capillary action. अब capillary action है क्या? मेरे पास यहाँ पे बहुत सारी चीजें हैं जो मैं आपको इनको यूज करके capillary action के बारे में बहुत चीजें बताऊंगा और इसका रीजन भी हम इन टर्म्स ऑफ pressure आज इस चैप-, इस पूरे लेक्चर में क्या करेंगे, एक्सप्लेन करेंगे। अब पूरे चैप्टर में capillary action का स्टैंड क्या है, ये कहां पे रेट होता है, तो हमने जैसा पिछला एक्सप्रेशन देखा था कि जिसमें pressure फॉर्मूला, इनर pressure हमने कैलकुलेट किया था एक्सेस pressure का, तो वो एक इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन है। और दूसरा capillary action में दो जो क्वेश्चंस होने वाले हैं, जो आज एक क्वेश्चन देखेंगे और कल एक क्वेश्चन हम देखेंगे और अगले वीडियो में एक क्वेश्चन इसका आएगा। तो ये दो क्वेश्चंस में, में से एक क्वेश्चन हमारे लिए एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी हो जाता है। तो सबसे पहले capillary action और capillary action के बारे में हम चीजें पता चल, पता करने की कोशिश करेंगे with, with the help of this, uh, two और थ्री एक्सपेरिमेंट्स। एक छोटे-छोटे एक्सपेरिमेंट्स मैं परफॉर्म करूंगा और उनके जरिए हम क्या करेंगे, आगे जाएंगे। अब देखिए, सबसे पहले मेरे पास क्या है, मेरे पास लाल पानी है। ये experiment परफॉर्म नहीं होगा, मैं आपको बता रहा हूं। लाल पानी है, मैंने बस इसमें कलर डाल दिया था और एक खाली ग्लास है और ये टिश्यू पेपर है, पेपर नैपकिन जिसे हम कहते हैं, ये टिश्यू पेपर है। बेबी वाइप्स भी ले सकते हैं आप, फेस वाइप्स कुछ भी यूज कर सकते हैं। मैंने उसको क्या कर दिया था, ये पूरा ऐसा था, मैंने इसको क्या कर दिया, फोल्ड कर दिया। देखिए, मैंने इसे फोल्ड कर दिया था, जैसे भी आप फोल्ड कर सके, you can do it as this structure. और उसको मैंने क्या कर दिया था, बीच में से भी उसे क्या कर दिया, फोल्ड कर दिया। अब मैंने जब इसको बीच में से फोल्ड कर दिया तो उसके दो एंड्स भी बन गए बेटा, ऐसे दो एंड्स बन गए। मैंने क्या कर दिया, एक एंड देखिए मैंने डाल दिया किस, किसमें, लाल पानी में, और उसका दूसरा एंड मैं कहां पे डाल दूंगा, खाली ग्लास में डाल दूंगा। एक एंड कहां पे डाल दिया है मैंने, लाल पानी में डाल दिया है, और एक एंड इसका कहां पे डाल दिया है, खाली ग्लास में डाल दिया है, और इसे ऐसे ही रहने दूंगा। इसको मैं अभी हाथ नहीं लगाऊंगा। आपको धीरे धीरे समझ में आ जाएगा कि पानी इस पूरे लाल पानी के ग्लास से धीरे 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 ऑटोमेटिकली कहां पे जा रहा है, इस खाली ग्लास में जमा हो रहा है। देखिए ये ग्लास अभी भी कैसा है, खाली ही है, तो इसमें पानी ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, जमा हो जाएगा। तो ये ऐसा क्यों हो रहा है, देखिए आप धीरे धीरे देख भी सकते हैं कि पानी टिश्यूज में से अंदर से उड़ रहा है। अब ये पानी था, अब मैं दूसरी चीज पे कॉन्सेंट्रेट करता हूं। ये हमारे पास दिया है, देखिए अब दिया है, दिए में कुछ भी नहीं है। अब दिए में अगर कुछ भी नहीं है तो अगर मैं यहां पे जलाऊंगा तो ये बाती जलेगी नहीं, दैट दिया will not, it will not get lighted up. तो हम क्या करेंगे, इसमें मैं क्या करता हूं, थोड़ा तेल डालता हूं।
अब मैंने क्या कर दिया, थोड़ा सा ही डालूंगा क्योंकि दिए के लिए सवेरे घर पे बहुत मजा आया था। तो मैंने क्या कर दिया, थोड़ा सा तेल इस दिए में क्या कर दिया है, डाल दिया है। और रुकूंगा मैं एक से दो सेकंड के लिए रुकूंगा वीडियो पॉज करके। और जैसे मैं देखता हूं कि जब मुझे इसे जलाना है तब क्या हो जाएगा, ये अच्छे से ग्लो करेगा, ये अच्छे से जल जाता है। देखिए ये फर्क है। अब ये हुआ क्या है कि तेल इस विक में, विक यानी बाती होती है दोस्तों, इस विक में नीचे से ऊपर तक आ गया है। पानी भी यहां से पूरा ट्रेवल करके इस टिश्यूज में से ट्रेवल करके कहां पे जा रहा है, इस खाली, इस जो ग्लास में, जिस ग्लास में बिल्कुल भी लाल पानी नहीं था, उस ग्लास में ट्रेवल कर रहा है। अब ये हो कैसे रहा है, यहां पे ना मोटर है, तो ऑयल भी, ऑयल जैसा डेंस, डेंस पदार्थ है वो ऊपर चढ़ रहा है, अगेंस्ट द ग्रेविटी चढ़ रहा है। ये पानी भी अगेंस्ट द ग्रेविटी चढ़ रहा है। अब अगर आप देखेंगे, अगर आप सोच भी सकते हैं, आपको बायोलॉजी में पढ़ने के लिए भी होता है, अगर हमारे पास पेड़ है और पेड़ के रूट्स है, तो रूट्स को अगर पानी मिल जाए तो वो पानी ऊपर तक चढ़ता है, और आप इसे असेंट ऑफ सैप कहते हैं। कहते हैं कि नहीं आप, असेंट ऑफ सैप करके एक प्रोसीजर आपके पास है। तो बेटा जो असेंट ऑफ सैप है वही process, that same process is capillary action. मैं क्या करता हूं, अपने दोनों इंस्ट्रूमेंट्स को थोड़ा सा आगे रख देता हूं ताकि इनकी प्रोसेस चालू होती रहे। मैं आपको बीच-बीच में इनको क्या करते रहूंगा, दिखाते रहूंगा कि इनमें क्या प्रोसेस हो रही है और capillary हम कैसे पढ़ेंगे। तो हम अब अपने टॉपिक की तरफ जाते हैं कि हम क्या पढ़ने वाले हैं, capillary action की liquid ऊपर या नीचे कैसे जाता है। तो इनको बाजू में करते हैं बेटा। देखिए हमारा टॉपिक शुरू करते हैं। मैंने इसे जानबूझ के यहीं पे रखा है ताकि आप समझ सके कि कैसे liquid ट्रांसफर हो रहा है, और मैं उसको बिल्कुल भी हाथ नहीं लगा रहा हूं, मैं बिल्कुल भी liquid इधर का उधर नहीं करूंगा। साइंस अब आप घर पे भी कर सकते हैं, कोकम शरबत भी ले सकते हैं आप इसमें, और वो भी कैसे हो जाएगा, ट्रांसफर हो जाएगा। कलर इसलिए यूज किया था क्योंकि बेटा प्योर वाटर में कलर अगर डालूंगा तो वो surface tension उसका क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। और ये जो liquid था मेरा, ये liquid कैसा हो गया था, liquid which partially wets the surface. हम प्योर liquid को लेंगे नहीं। आपको याद है हमने एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट के टाइम पे तीन liquids डिफाइन किए थे, liquid which completely wets the surface, जो हमारे capillary action के लिए बिल्कुल यूजफुल नहीं है। हमारे पास जो बचे हुए दो liquids है उनको डिस्कस करना है, liquid which partially wets the surface, जिनका सरफेस एरिया कॉन्केव बनेगा, और liquid which does not wet the surface, जिनका सरफेस एरिया कैसा रहेगा, कॉन्वेक्स रहेगा। तो इन दो टाइप्स के liquid में क्या होता है कि हम अगर इस टाइप के liquid में capillary tube डालेंगे तो liquid क्या होगा, capillary tube, tube में क्या होगा, rise होगा। जैसे यहाँ पे ऑटोमेटिकली rise हो रहा है, ये tissue is, that tissue is behaving as a capillary tube. और इस टाइप के अगर liquid में मैं डालूँगा जो डज नॉट वेट है, डज नॉट वेट वाला जो liquid है, तो इसमें liquid क्या होगा हमारा, ड्रॉप होगा, फॉल होगा। तो इसे भी capillary action ही कहा जाता है। देखिए आपको अगर यकीन नहीं आ रहा है तो इसको बाजू में रखो, यहाँ पे पानी जमा होना शुरू हो चुका है, है? तो लाइट liquid क्या हो रहा है, इसमें rise होके यहाँ पे गिर रहा है। तो हम अब पढ़ाई की तरफ जाते हैं। What is capillary tube? Capillary tube is anything, a tube which is having very fine और वेरी स्मॉल डायमीटर, जिसका डायमीटर बहुत ही छोटा होगा, जैसे इन इस कपड़े के और इस टिश्यू पेपर के अंदर के रेशो का था, that fine lines, a tube which is having very fine और वेरी स्मॉल डायमीटर। अब मैंने दिया तो बुझा दिया है, लेकिन इसकी देखिए, इसकी जो विक है, ये जो इसकी विक है, जो बाती कह सकते हैं हम, इसके जो लाइंस है, फाइन लाइनिंग जो यहाँ से आ रही है, तो उसका भी डायमीटर कैसा है, बहुत ही कम है। तो अब tube which is having very fine और very small diameter which is approximately equal to 1 millimetre and open at both ends, that is called as capillary tube. उसे क्या कहा जाता है, capillary tube कहा जाता है। अब इस capillary tube को capillary action के हिसाब से अगर हमें लिखना है तो capillary action के बारे में हम क्या लिखेंगे, rise और fall of liquid inside the capillary tube when it is, when it is immersed in liquid, it is called as capillary action. कि एक टाइम में क्या होगा, एक तो liquid क्या होगा, rise होगा, और liquid क्या होगा, फॉल होगा। Either it will rise, either it will fall. तो ये जो अंदर हो रहा है capillary action के अंदर जो हो रहा है, उसे क्या कहा गया हमारे साथ, capillary action. और इसी capillary action को मैं आपको एक्सप्लेन करके दूँगा कि ये क्यों पानी ऊपर चढ़ रहा है। ये सब pressure का खेल है, ये सब खेल किसका है, pressure का है। तो ये पानी क्यों ऊपर चढ़ रहा है, ये पानी क्यों ऐसा हो रहा है, ये पानी क्यों नीचे जा सकता है, तो ये हम एक्सप्लेन करेंगे विथ अ क्वेश्चन। लेकिन आपको experiment में मजा आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए बेटा, जिसको पसंद आ रहा है लाइक मारते रहिए और दूसरों को शेयर करते रहिए ताकि सब इस मजे, मजे में सीख सके। चलते हैं हमारे क्वेश्चन की तरफ। तो चलने से पहले एक बार इसके एप्लीकेशंस भी लिख लेते हैं। एप्लीकेशंस ऑफ capillary action दो तो हमने आपके सामने ही बना दिए थे। एक पहला क्या था, oil rises in wick of lamp. Oil lamp के विक में क्या हो रही है, ऊपर जा रहा है, तो दैट इज द स्ट्रक्चर। और दूसरा लिख सकते हैं हम क्लॉथ और पेपर, पेपर उसमें से क्या हो रहा है, ये क्या सक कर रहा है, सक्स वाटर। ये क्या हो, ऊपर क्या ले रहा है, वाटर ऊपर ले रहा है। और हम क्या लिख सकते हैं, असेंट ऑफ सैप भी लिख सकते हैं।
ये भी हो गया। ब्लॉटिंग पेपर भी हमारा क्या हो रहा है, पानी ऊपर ले लेता है, तो उसे भी हम लिख सकते हैं। तो ये सब उसके क्या हो गए, एक्शंस हो गए। अब हम प्रेशर थ्योरी की तरफ चलते हैं। प्रेशर थ्योरी बहुत ही इजी है, अगर आपको समझ में आ जाए। मैं आपको पहले डायग्राम के तौर पे समझा के दूंगा और फिर उसे हम लिखेंगे, तो you will be understanding it better. तो आगे बढ़ते हैं बेटा। देखिए इस साइड हमारा experiment चालू है, वो चलता रहेगा। अब उसको हम, उसके बारे में हम आखिरी में बात करेंगे कितना पानी जमा हो रहा है। अब ये क्यों हो रहा है इसका रीजन मैं यहां पे बताता हूं। एक्सप्लेनेशन ऑफ capillary action. हमने क्या कर दिया था, एक पा-, एक liquid भरा हुआ था। liquid कैसा है देखिए, liquid हमेशा याद रखिए जो अंदर लिया है that is liquid which partially wets surface. ऐसा liquid है जिसका शेप क्या बनेगा, शेप कैसा बना था हमारा, कॉनकेव बना था। हमने एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट में इसके बारे में डिस्कशन किया था, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसको भी पढ़िए। Liquid which partially wets the surface. और ये डायग्राम कब की है, जब जस्ट capillary इसमें क्या कर दी हमने, इमर्स कर दी, तो पानी अभी चढ़ा नहीं है, पानी यानी liquid अभी ऊपर कैसा नहीं है, चढ़ा नहीं है। अब ये चढ़ने के लिए होगा क्या, इसे तो हमें पढ़ना पड़ेगा। तो मैं इस, इसको क्या कर लेता हूं, बाजू में कर लेता हूं। अब देखिए liquid अगर मर्क्यूरी होता था which does not wet the surface, तो उसमें liquid क्या होगा, फॉल होगा। तो जिस वजह से rise होगा एग्जैक्टली उसी वजह से फॉल होगा। बस pressure इसका कैसे रहेगा, अपोजिट रहेगा, वो मैं आपको आखिरी में बताऊंगा। लेकिन पहले हमें rise क्यों हो रहा है इसके बारे में पढ़ना है, तो फॉल क्यों होगा उसके बारे में आपको बता दूंगा। तो सबसे पहले देखिए rise क्यों हो रहा है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, चार पॉइंट्स कंसीडर करेंगे। आपको ये डायग्राम समझ में आ गई हम किसके डायग्राम कर रहे हैं। तो कॉन्केव शेप का सरफेस है और चार पॉइंट्स इसके हम, इसमें हम क्या करेंगे, कंसीडर कर लेंगे। अब वो कैसे कंसीडर करना है देख लीजिए। पहला पॉइंट मैं कंसीडर करता हूं यहां पे, यहां पे, और इस पॉइंट का नाम है मेरे ए। देखिए, हाँ। उसके बाद में उसी, उसमें ही, उसी स्ट्रक्चर में, capillary में ही मैं नीचे यहां पे एक पॉइंट कंसीडर करता हूं जहां पे, जिसका नाम क्या है, बी है। अब इन दोनों के बाद और एक पॉइंट कंसीडर करता हूं मैं जो बी के लाइन में है, एक यहां पे और एक लाइन में है ए के लाइन में है यहां पे। तो इस पॉइंट को नाम देंगे हम सी और इस पॉइंट को नाम देंगे हम डी। आपको चार पॉइंट समझ में आ गए। यहां का एक पॉइंट है हमारा ए, यहां का अंदर का बी, एक सी, एक डी। चारों पॉइंट्स कैसे है देखिए, ए और बी कैसे है, capillary के अंदर पॉइंट्स है, समझ में आ गया। ए और बी अंदर है और सी और डी कैसे है, बाहर है। उसमें भी डी कहां पे है, पानी के अंदर है, और सी कहां पे है, ऊपर है। तो एक बार इन चारों पॉइंट्स पे अगर हम नजर डालेंगे तो हमें क्या दिखता है बेटा कि ए कहां पे है, A is on concave side, side of B. B के कॉन्केव साइड पे कौन है? ए है। तो pressure on concave side is always greater than pressure on convex side. So हम अभी के लिए कह सकते हैं क्या, P A is greater than P B. ये हम थ्योरेटिकल आपको बता रहा हूं, इसको हम लिखेंगे डिटेल में, लेकिन पहले हम इसे एक बार प्रूव तो कर ले। तो pressure at A is greater than pressure at B, ये हमने पहली बात कर ली। दूसरा हम कैसे लिख सकते हैं, ये जो पॉइंट सी और डी है ये liquid के सेम डिस्टेंस पे है, सेम डिस्टेंस पे ऊपर, सेम डिस्टेंस पे नीचे, इसके लिए हम कह सकते हैं। और आप कहेंगे सर यहां पे कॉन्केव शेप नहीं है, नहीं है बेटा, क्योंकि liquid के capillary के अंदर कॉन्केव शेप है और सी और डी जहां पे है वहां पे liquid कैसा है, प्लेन है। तो हम क्या कह सकते हैं, pressure at C is equals to pressure at D, because they are at same side of liquid और they are at same distance from कहां से, liquid से, सेम डिस्टेंस फ्रॉम liquid. ये हमने इक्वेशन नंबर क्या कंसीडर कर लिया, टू बी कंसीडर कर लिया। पीसी इज इक्वल्स टू क्या हो गया हमारा, पीडी। अब हमें बी के बारे में बात करनी है और बी के बारे में बात करने के लिए पहले ए को भी समझना चाहिए। अब देखिए सी ए ये दोनों सेम स्ट्रक्चर पे है और इन दोनों पे कौन सा pressure आ रहा एक्ट हो रहा होगा, एटमॉस्फेरिक pressure. तो हम ये भी कह सकते हैं PC is equals to PA is equals to कौन सा pressure, एटमॉस्फेरिक pressure. अब देखिए क्या बन गया, PC is equals to PD, PC is equals to PA. तो मैं क्या लिख सकता हूं, PA is equals to PC is equals to PD. दिख रहा है, यानी कौन से तीन पॉइंट पे सेम pressure है, सी, ए और डी, इन तीन पॉइंट्स पे pressure कैसा है, सेम है। और PA is greater than PB, तो हम क्या लिख सकते हैं कि pressure at point D and pressure at point B, इन दोनों में अगर हमें कंपेयर करना है तो पॉइंट डी पे pressure कैसा है, ज्यादा है। यानी इन दो पॉइंट्स के अंदर, ये जो अंदर के दो पॉइंट्स है, ये एक डी पॉइंट हो गया, एक पॉइंट बी हो गया, तो इसमें डी पॉइंट पे pressure कैसा है, ज्यादा है, किससे, बी से। अब बी पे pressure कम है, किससे, डी से। तो इस कम pressure को, इस कम pressure को समझ लीजिए, ये हमारा यहां पे liquid कॉलम है और इस liquid कॉलम में हमने ये ऐसा बना दिया, यहां पे पॉइंट बी है, यहां पे पॉइंट क्या है, डी है। अब इन दोनों में देखिए आप, डी पे pressure कैसा है, कम, डी पे pressure कैसा है, सॉरी ज्यादा है, और बी पे pressure कैसा है, कम है, किससे, डी से। ये हमने अभी प्रूव किया। तो इस कम pressure को क्या करने के लिए? बैलेंस करने के लिए पानी इसमें क्या हो जाएगा? ऊपर चढ़ेगा, ताकि PD is equals to क्या हो जाए? पीबी हो जाए। ये बैलेंस करने के लिए ऊपर चढ़ता है। अगर इसकी रिवर्स कंडीशन बन जाएगी तो पानी क्या होगा? फॉल होगा। लेकिन अभी हम अपवर्ड एक्शन के बारे में सोच रहे हैं, तो क्या हो रहा है? देखिए पानी यहाँ पे कितना जमा हो गया, इसमें कितना पानी जमा हो गया, जमा क्यों? तो यहाँ पे सेम ऐसी स्ट्रक्चर हुआ कि बी पॉइंट जो capillary के अंदर का था और liquid के अंदर था, उसका pressure, उसमें pressure कैसा बन गया? कम बन गया, और डी का कैसा हो गया? ज्यादा हो गया। तो पानी कैसे चढ़ गया? ऊपर चढ़ गया, और फिर उसमें वाटर क्या होगा? वाटर लेवल क्या हो जाएगी? rise हो जाएगी। आ रहा है आपको समझ में? तो हम पहले, सबसे पहले हमने क्या किया, फिर से एक बार बता दो। Pressure at point A, इसके रीजन भी आपको बताऊँगा। Pressure at point A, आप आप पॉइंट्स देखते रहिए डायग्राम में, मैं बिल्कुल पॉज नहीं कर रहा हूँ, मैं कंटिन्यू उसको बढ़ाऊँगा। Pressure at point A is greater than pressure at point B. क्यों? क्योंकि ए कौन से सरफेस पे है? कॉन्केव सरफेस पे है। दूसरी बात, एक same level, same distance, distance के बजाय हम यहाँ पे वर्ड क्या यूज करेंगे? लेवल। अब सेम लेवल पे है सी और डी, तो सी और डी की वैल्यू, pressure वैल्यू कैसी होगी? सेम होगी। और सी और ए, इन पे कौन सा pressure एक्ट होगा? एटमॉस्फेरिक, यानी सी, डी एंड ए, इन तीनों पे pressure कैसा है एक्ट होने वाला? सेम pressure है। इन तीनों पे सेम pressure एक्ट हो रहा है और इन तीनों पे सेम pressure एक्ट हो रहा है, इसलिए हम इसको प्रूव करते हैं कि डी पे ज्यादा pressure है और बी पे कैसा pressure है? कम pressure है। तो पानी कैसे चढ़ेगा? ऊपर चढ़ेगा। मजा आया बेटा कि पानी को ऊपर हमने चढ़ा दिया on the basis of pressure theory. समझ में आ गया आपको कि pressure on concave side is always greater. क्यों कॉन्केव साइड का pressure ग्रेटर होता है? अगर ये प्लेन हाथ, अगर ये ऐसा हो गया तो आप क्या कहेंगे? ऊपर से pressure आया ना, है ना, ऐसा अगर हाथ हो गया तो ऊपर से pressure आया, यानी कौन से साइड पे pressure ज्यादा है? कॉन्केव साइड पे pressure कैसा है? ज्यादा है। कॉन्वेक्स साइड पे कैसा है? कम है। तो इसमें ऐसा ही हुआ, यहाँ पे पॉइंट ए था, यहाँ पे बी था, तो ए पे pressure कैसा था? ज्यादा था, है, तो ज्यादा था तो हमने इसलिए इसे लिख दिया था। तो एक बार पूरा आंसर बनाते हैं, पूरा आंसर एक बार बना लेंगे और फिर उसको क्या करेंगे? डिस्कस करेंगे। और आगे बढ़ते हैं बेटा, कमेंट सेक्शन में आप लिखते रहिए कि आगे बढ़ना है। तो सबसे पहले आंसर लिखने के लिए तो हमें क्या करना पड़ेगा, हम हमारा experiment फिर से अंदर ले लेते हैं। ये हमारा experiment अंदर आ गया, तो ये पानी उसमें जमा हो रहा है। तो उसके लिए हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहले capillary action का एक्सप्लेनेशन करने के पहले हमने सबसे पहले कंसीडर कर लिए चार पॉइंट्स, और वो कहां कहां पे वो भी लिखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो consider a liquid which partially wets the surface and capillary immersed in it. इसकी हमें दूसरी डायग्राम भी निकालनी पड़ेगी जिसमें पानी ऊपर चढ़ा है, ये भी याद रखिए, पानी ऊपर चढ़ने वाली डायग्राम भी नेसेसरी है, वही तो capillary action है। ये कौन सी है? जस्ट इमर्स इन वाटर का। तो पी ए कैसा है? Pressure at point A and A कहां पे है? Which is above the concave surface inside the capillary. Position लिखिए, अच्छे से पोजीशन लिखना है हमें। तो A is at the Above the concave surface inside the capillary. B कहां पे है? B, PB is the pressure at B and B is below the concave surface inside the capillary. ये आंसर में आना चाहिए। PC pressure at C, C just above the plane surface outside the capillary. PD pressure at point D, D just below the plane surface outside the capillary, just below the plane surface है liquid के। तो and B and D are at same horizontal level, ये भी हमने इसमें क्या कर दिया, लिख दिया। अब ये जब हमने चार पॉइंट्स लिख दिए तो अब हमें क्या मिला है, हमें पूरी आजादी मिल गई है कि अब हम P A, P B, P D, P C ये सब यूज करके क्या करें, हमारा आंसर लिख देंगे। अब तो अब हम इजीली आंसर क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। तो ये आपको पहले उसमें लिख लेना है। अब आंसर की तरफ जाते हैं बेटा, स्क्रीनशॉट लीजिए, पॉज कीजिए, नहीं तो दूसरी बार जब देखोगे तब इसको लिख लीजिए। और आगे बढ़ते हैं। अब चलिए आंसर लिखेंगे। तो capillary action के लिए हमने P A, P B, P C, P D explain कर दिए थे। अब आंसर कैसे लिखना है मैं देखता हूं। आप देखिए हमारा ट्रांसफर ऑफ liquid चालू है, बहुत ज्यादा liquid यहाँ पे जमा हो गया, हम आखिरी में इसको देखेंगे। अब देखिए, as pressure on the concave side of liquid is greater than the convex side, the P A is greater than P B. आ गया समझ में? As pressure is same on both sides of a plane surface, अब कौन से दो प्लेन सरफेस इस पे हैं, सी एंड डी, तो पीसी इज इक्वल्स टू क्या लिख लिया, पीडी लिख लिया। ये दोनों आपको क्या करना है, इसका स्क्रीनशॉट निकाल के आपको ध्यान से देखना है ताकि आपको पॉइंट समझ में आ जाए। और तीसरी बार हम क्या प्रूव कर रहे हैं कि the points A C, A and C are on the same level, the pressure will be same, therefore PA is equals to PC. अब देखिए PA is equals to PC and PC is equals to PD, यानी PA, PC, PD इन तीनों का pressure कैसा है, सेम। कौन सा pressure है, एटमॉस्फेरिक pressure. अब एटमॉस्फेरिक pressure पीडी पे इतना है और पीडी का pressure हम पीए के pressure से रिप्लेस करेंगे, यानी हम पहले इक्वेशन को यहां पे क्या लिख सकते हैं, फर्स्ट इक्वेशन को हम रिराइट कर सकते हैं that PD pressure at D is greater than pressure at B. अब गड़बड़ क्या होगी, B and D are at same horizontal level in the liquid, but pressure कैसा है, डिफरेंट है। अगर pressure डिफरेंट है तो ऐसा नहीं चलेगा, तो to maintain same pressure the liquid out of the capillary runs inside the capillary and rises above point B. कब तक rise होगा, जब तक इन दोनों का pressure कैसा नहीं होगा, सेम नहीं हो जाता। को किसको pressure सेम नहीं हो जाता, pressure at D becomes equal to pressure at B. जब तक इनका pressure सेम नहीं हो जाता तब तक ये liquid क्या होता रहेगा, rise होता रहेगा। experiment बाजू में ले लिया और liquid हमारे लिए क्या हो जाएगा, rise होगा। इसके लिए हम कहते हैं thus liquid rises inside the capillary tube. अगर pressure at D is less than pressure at B, अगर ये क्या हो जाएगा, मैं यहाँ पे एक बार लिखता हूँ, ये कैसे हो जाएगा, लेस, यानी पीडी, यही explanation, PD is less than PB हो जाएगा, तो हमारा liquid rise नहीं होगा, liquid क्या हो जाएगा, फॉल हो जाएगा। यानी एक्शन तो वही होगी but PD is less than PB अगर हो गया तो liquid क्या होगा, फॉल होगा। और ये हमारा rise ऑफ liquid की हमें डायग्राम निकालना कंपलसरी है। ये जस्ट इमर्स्ड और ये क्या हो गई, liquid हमारा क्या हो गया, rise हो गया। तो ये डायग्राम हम फॉल के लिए भी निकाल सकते हैं, बस इसमें liquid क्या होगा, हुआ रहेगा, फॉल हुआ रहेगा, लेकिन हाइट के हिसाब से ही कंसिडरेशन होता है। तो आपको एक्सप्रेशन समझ में आ ही गया होगा कि हमने क्या किया, मैं दो तीन बार आपको बता चुका हूँ। अब देखिए, मैं अब इसमें से, ये हमारा भरा हुआ ग्लास था, मैं इसमें से टिश्यू बाजू में निकाल लेता हूँ एक बार। देखिए टिश्यू में सब तरफ पानी क्या हो गया है, जमा हो चुका है, और इस liquid में भी हमारे पास कितना है पानी, इसमें भी जमा हो चुका है। यानी liquid क्या हुआ, ट्रांसफर हुआ पानी इस ग्लास से उस ग्लास तक, और इजीली हमने क्या समझ ली, capillary action समझ ली। बेटा एक्सपेरिमेंट्स मैं परफॉर्म करता रहूँगा, आप पढ़ते रहिए, सब दोस्तों को बताइए experiment में से कौन सिखाता है physics, तो हम पढ़ाते हैं, तो सबको बताइए। इलेवेंथ के लेक्चर्स भी स्टार्ट होने वाले हैं, तो आपके दोस्तों को बोलिए कि इलेवेंथ के लेक्चर्स के लिए हमारा चैनल लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, पढ़ते रहिए, हम भी क्या करेंगे, पढ़ाते रहेंगे। Thank you.